हेलो एंड विलकम दोस्तों एक बरफुना आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रिस न्दियो कुमार में दोस्तों आज का जो क्लास होने वाला है यह आपका हम लोग जो साइन्स का 100 इंपोर्टेंट क्यूशन कर रहे हैं उसका यह तीसरा नंब क्लास होने वाला है दोस्तों थर्ड क्लास होने वाला है इस क्लास में दोस्तों हम लोग बैलोजी का ही क्यूशन को देख रहे हैं अभी तक और बैलोजी का अभी तक दोस्तों हमने आपको 20 इंपोर्टेंट क्यूशन आपको हमने प्रवाइट कर दिया है तो आसा करते हैं क कि आप लोगो और सारे क्योशन को практиist कर लिए होंगे अच़े तरीके से तो श込दिए प्राइच कर लेजिए पिछले पीछे जो भी वीडियो हमने provide किया है और सभी को आप आप लोग जो है अच्छे से जो है एक बार सारे क्योशन को देख लेजिए और सारे को अच्छे से आपको उसका इंसर लेकर करके और प्रेक्टिस करना है और आज का जो ये वीडियो होने वाला है इसमें भी दोस्तों हम क्योशन नंबर 21 से लेके क्योशन नंबर 30 तक आपको बताने वाले हैं जो की सारे क्योशन हमने आज भी जो लेके आया है आपके लिए ओ बैलोजी का ही आपके लिए हमने लेकर के आया है दोस्तों और हो सकता है कि कल का जो class होगा 4th नमर class उस class में दोस्तों मैं biology के ही 10 और important question आपको करवा दूँगा तो biology के 40 important question हो जाएंगे इसके बाद दोस्तों हम लोग chemistry के जो questions हैं उसको देख लेंगे 30 question हम chemistry का देख लेंगे 30 question हम physics का देख लेंगे और ये सारे questions long questions हैं एक दो questions biology में हम ज आगे से दोस्तों short question ये series में एक भी नहीं होगा ये series में जो भी question सम करेंगे सारे question आपके long question होंगे और जो आपके जो है सो एक्जाम में 4-5 नमबर में या दोस्तों 3-2-3 नमबर में आपके पूछा जाते हैं मतलब short question नहीं होगा एक दरसे कर सकते हैं कि जिसमें आपको answer लिखना होता है one word में नहीं one word में नहीं आपको answer लिखना होता है कम से कम आपको दोस्तों इसका answer जो है सो अच्छे से 4-5 line में देना होता है ऐसे questions दोस्तों मैं ये series में आपके लिए ले करके आया हूँ दोस्तों और इसका दो वीडियो हमने provide कर भी दिया है तो उसको आप देख लिजएगा इसका अलग से दोस्तों हम playlist जो है सो create कर देंगे आज ही जो है सो मैं create कर दूँगा और आप लोग असानी से सारे वीडियो उचको खोज पाईएगा उसका link भी मैं share कर दूँगा community tab में मैं share कर दूँगा तो आप लोग देख लिजएगा ठीक है चलिए क्लास को देखते हैं क्योचन नंबर 21 क्या कहता है क्योचन नंबर 21 दोस्तों आपका है कि YVA और AYVA स्वासन में क्या अंतर है दोनों में यह आपको बताना है दोस्तों YVA स्वासन और AYVA स्वासन में क्या difference है यह आपको बताना है अगला क्योचन नंबर 22 है नेफ्रोन की और इसका जो कार्य विधी है यह आपको बताना है आगे देखते हैं क्योचन नमर ठड़ क्या कहता है क्योचन नमर ठड़ है आपका समझात तथा सम्रूप अंगों को उदाहरन दे करके समझाईए सम्रूप अंग और सम्रूप अंग इसको आपको एक्जामपल देखे एक्जाम में आपको सिर्फ और सिर्फ उदाहरन भी पूछा जा सकता है तो आप लोग यह चीज़ को ध्यान रखेगा क्योंकि यहां से क्योचन आपके एक्जाम में प्रिवियस एयर का पेपर के बात करें तो आपका जो हैसो बहुत बार यहां से प्रस्ण पूछे गया है तो यह आपका जो हैसो भी भी आई है यानि कि दोस्तो इसको आप लोग इंपोटेंट कर सकते हैं भी भी आई में इसको आप लोग टिक कर लिज़ेगा इंपोटेंट क्योचन है वैसे तो सारे क्योचन जो भी मैं दे रहा हूं इंपोटेंट है फिर भी इस में से जो भी भ गरधला है क्या कारण है कि आक्रिति आकार रंग रूप में इतने उतने भीन जलदबाजी में फिली 사 ES Long कोई बात आगे से में दोस्तों ध्यान रखा जाएगा tired class बनात ही नहीं आने वाला था लेकिन जलदबाजी में एक टाइपिंग का काम किया हूँ क्योंकि whiteboard पे दोस्तो record नहीं हो पा रहा है क्योंकि एक तो issue आ रहा है कि line जो है सो बहुत जादा जो है सो यहाँ पे disturb रहता है जिस वज़़े से बहुत परसानी होता है एक बारे video recording नहीं हो पाता है दो बार तीन बार इस वज़़े से मैं जो है सो e-screen recorder से ही record करके आप तक पहुँचा रहा हूँ जैसे ही line आपका ठीक हो जाएगा और regular basis पे यहाँ पे electricity का supply शुरू हो जाएगा तो मैं आपका दोस्तों provide करना program कर दूँगा whiteboard से सारे videos को अभी थोड़ा सा परिशानी है आप लोग थोड़ा सा manage कीजेगा और देखे question number 24 क्या कारण है कि आकिर्टी आकार रंग रूप में इतने भीन दिखाई दिने वाले मानव एक ही species के सदर्स्ते हैं यानि एक ही species के क्या है member है चलिए यह आपको बताना है question है अगला देखते हैं अगला question 25 number है यह आपका question है गुन सुत्र क्या है दोस्तों गुन सुत्र से है कि गुन सुत्र क्या है यह आपको बताना है दोस्तों और यह भी question बहुत बहुत important है गुन सुत्र दोस्तों हम लोग बात करें तो गुन सुत्र दोस्तों यहाँ पे अगर हम लोग बात करते हैं सबसे पहले सबसे पहले दोस्तों हम लोग बात करेंगे मेल का और यहाँ पे बात करते हैं फीमेल का तो दोस्तों क्या होता है कि मेल में दोस्तों जो गुनसुत्र होता है गुनसुत्र की संक्या कितना होता है गुनसुत्र का संक्या 23 जोड़ा आपका जो है सो मेल में भी होता है 23 जोड़ा आपका फीमेल में भी होता है ठीक है यहाँ पे हम मेल को देख रहे हैं यहाँ पे हम द में क्या होता है मेल में एक्स और वाई होता है और फीमेल में होता है एक्स और एक्स इसी से दोस्तों लिंग निर्धारन होता है तो लिंग निर्धारन के लिए जो गुंसुत्र होता है तो उसके लिए सिर्फ और सिर्फ एक जोड़ा जो गुंसुत्र होता है वही उत्तरदा होता है इसके बारे में दोस्तों हमने अच्छे से बता दिया था कैसे लिंग निधारण होता है यह हमने आपको समझाया है पिछले जो वीडियो हमने बहुत सारे जो एक स्रीजन निचलाया था जो कि लगभग हम जो है सो बाइलोजी तो आपके कंप्लीट कर लिये थे और केम आपका कंटीनिव नहीं हो पाया था अभी जो स्रीज चल रहा है यह स्रीज को आप लोग देख लेते हैं तो आपको प्रोब्लम नहीं होगा मैं क्योशन की मदद से प्रयास करूँगा सब कुछ आपको मैं कंप्लीट करवा दूँ तो यह जो लिंग निर्धारन वाला जो यह हमने आपको बता दिया है तो याद रखेगा कि एक जोड़ा जो गुनसुत्र होता है ओ उतरदाई होता है किसके लिए लिंग निर्धारन के लिए यह उतरदाई होता है और पुछेगा कि मानों में गुनसुत्र कि संक्या कितना होता है तो यह होता है 46 होता है जोड़ा 26 की बात करते हैं ये है मेंडल ने अपने پरियोग में किस पौधे का उपयोग किस पौधे को जो है सो उपयोग में लिया था दोस्तो ये आपको पताना है मेंडल तो आपको भी बता होगा की ये जो यूज किया था ओधा मतर का पौधा ये question का answer में बता दिया हूँ मटर का पौधा था और मेंडल का जो सिधान था ठीक है इसके बारे में आपको बिस्ताद से लिखता है क्योंकि मेंडल वाला क्योशन भी हो सकता है कि आ जाए तो ये भी आप लोग अच्छे से देख लिजेगा दोस्तों अगला क्योशन 27 नमबर जो बताना है कि विकास में संबंध अस्थापित करने में जिवासम का क्या महत्व है दोस्तों ये चीज़ आपको बताना है चलिए देखिए अगला क्योशन 28 नमबर क्योशन कहता है दोस्तों कि डालिसिस क्या है डालिसिस के बारे में बताना है कि डालिसिस होता क्या है और वि 29 नंबर यहां पर कीयुषन है जो कि हम दिये है आपको ड्रो करना है मानव नितर का एक स्वक्ष और असपस्ट नामांकित चितर करना है ठ्чик है नामांकित उसमें आपको नाम भी लिखना होगा प्रतेक जो पाठ है प्रतेक भाग का नामांकर भी तो आपको करना है तो मानव द्यतर का स्वक्ष और अस्पष्ट नमानकित चितर आपको बनाना है दोस्तो 29 नंबर क्य스न में अगला क्योशन है Qtion में, अगला Q Station है नवी कर्निये समसाधन क्या है बताना है दोस्तों इसका आप लोग को Example भी देना है दो से तीन Example आप लोग दे दिजएगा तो आपका दोस्तों ये Qtion complete हो जाएगा, नवी कर्निये और नवी कर्निये ये सभी Qtion आप लोग को दोस्तों जो भी क्योशन इकजार में देखने को मिले ओ क्योशन सारे इसमेंसे फंसे ताकि आप लोग को इसका benefit मिल सकेगा और मैं इतना भरोसा आपको दिला सकता हैं druck कि अगर यह 40 क्योशन अच्छे से आप लोग कर लेते हैं दोस्तों तो आपका दोस्तों महम कर सकते हैं कि 70-80% जो बैलोजी का जो क्योशन आएगा वो आपसे बन जाएगा उसका एंसर आप लोग लिख लिजेगा क्योंकि दोस्तों एक जो वीडियो आएगा कल ठीक है उसमें बहुत सारे ऐसे मैं क्योशन बताने वाला हूं जो डाइरेक्ट लिए आप ए फ्लड पमपिंग होता है इसका भी आपको न मानकी चित्र लना तो का जो क्लास उसमें मैं में फोकस करूंगा ऐसे मैं आपको आएस से टॉपिक बता दूंगा जिसका चित्र 29 बनाकर प्रैक्पिस करते रहेगा तो वहीं से आपका दोस्तों कमप्लीट हो जाएगा एक 11 a.m. है आज दोस्तो offline class था ठीक है त्यूसंस के वज़ा से आपका दोस्तो classes जो है सो थोड़ा सा late यहां पर मैं upload कर रहा हूँ कल से आपका जो है सो time पर सारे classes जो है सारे classes के आभी तो एक ही class आ रहा है तो आपका यह आएगा और बहुत जल्द दोस्तो मैं math का और जो आपका social science का है ठीक है social science का दोस्तो जो class है वो भी बहुत जल्द start कर रहा हूँ जिसमें दोस्तो मैं प्रयास करूंगा कि math में भी 100 questions का ही एक स्रीज़ श्रीज़ श्राट कर दूँ जिसमें important questions आपको बता दूँ हर एक टैक का question मैं आपको बता दूँ इसके अलावा social science में भी दोस्तो प्रयास करूंगा 100 ऐसे important questions लाने का जिससे आपको benefit मिल जाए तो आसा करते हैं कि आपको आपको जो दोनों नया स्रीज़ आने वाला है वो जल्दी से जल्दी मैं start करूं उसका आपको बहुत ज़्यादा benefit मिले और मिलेंगे हम लोग फिर next वीडियो में कल का class दोस्तो 11 a.m. पे ये fix है बाकी अभी जो classes है वो कब से आएंगे इसके बारे में मैं बताऊंगा आगे कल के वीडियो में और और भी बहुत कुछ मैं बताऊंगा कैसे कैसे आपको तयारी करना है answer कैसे कैसे आपको लिखना है answer प्रयास किजेगा आप लोग अपने ही भासा में लिखने का अपने word में इसको लिखने का प्रयास किजेगा book से आप लोग इसका answer लिखने का ज़ादा प्रयास ने किजेगा पढ़ने के बाद प्रयास किजिए कि इसको अपने भासा में कैसे लिखा जाए कैसे इसको हम दोस्तों बेश्ट लेंग्वेज में कैसे इसको हम लिख सकते हैं अपने भासा में ठीक है तो ऐसा प्रयास करना है तभी आप लोग अच्छा से अच्छा नंबर ले करके आप आई चलिए दोस्तों हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कल सुबह 11 बजे तब तक के लिए बाई बाई जै हींद जै भादरत जैजाद फंद